आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ देखो दोस्तों question में क्या पूछ रखा है कि which of the following particle can affect photographic plates हमारी जो photographic plates है वो work कैसे करती है ठीक है, देखो उन plates पे क्या होता है कुछ एक silver compound होता है ठीक है, और वो compound क्या होता है liquidish form में होता है ठीक है, अब जग हमारी इसके उपर हम कुछ radiations डालते है वो radiations डालने के वज़े से वो कुछ particular parts particular parts जिनके उपर radiation पढ़ते है वो क्या हो जाते है opaque out हो जाते है उससे हमारी क्या बनती है negative film बनती है ठीक है, आपने देखा अगा photographer की past में जो camera में से निकलती है वो negative होती है मतलब जो हमारा photo दिखना होता है उसके opposite of black and white वो चीज होती है ठीक है, उसे हम क्या कहते है negative कहते है तो वो form होती है radiation के वज़े से ठीक है, अब वो radiation हमारा alpha particle का हो या beta particle का हो या gamma particle का हो alpha, beta या gamma तीनों भी ये particle के radiations जब हम photographic plate पे affect करते है तो वो तीनों के radiation के वज़े से क्या हो सकता है कि वो photographic plate के उपर हमारा work कर सकता है ठीक है तो हमारा answer क्या हो जाएगा all of this